फाइन, सो अब स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं किसका, हमारा जो Installment होता है उसका। फाइन, सो Installment में क्या होता है, देखिए आपके पास, हम्म, मान लिया आपने कोई एक सामान खरीदा, ठीक है, वो कितने का है, मान लेते हैं आठ हज़ार रुपये का है, ठीक है, या फिर आपने किसी से उधार लिए, ठीक है, आपने लोन लिया कितना, एट थाउजेंड रुपीज़ का, इस पर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट वो कितना लगा रहा है, टेन परसेंट रेट लगा रहा है, ठीक है, और उसके बाद आपने, अ, थ्री इयर्स के लिए मान लो इंटरेस्ट लिया, ये लोन लिया, और आपको हर साल क्या करना है, उसको कुछ एक फिक्स्ड अमाउंट देना है, ठीक है, उसको क्या करना है, आपको फिक्स्ड अमाउंट देना है। सो, हमें पता करना होता है इसमें कि Installments उसको कितनी जमा करनी पड़ेगी, मतलब कितने कितने रुपए की वो जो सेम अमाउंट है उसको जमा करना पड़ेगा। सो, देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये है कि उसने अगर आठ हज़ार रुपये दिए हैं, फाइन, तो वो तीन साल के बाद आठ हज़ार रुपये ही तो आपसे लेगा नहीं, इतना तो कंफर्म है, है ना। अगर उसने आठ हज़ार रुपये आपको दिए हैं तो वो अगर तीन साल के बाद आठ हज़ार रुपये ही लेगा तो उसको तो कुछ फ़ायदा ही नहीं हुआ ना। तो वो क्या करता है, उसने यहाँ पर इंटरेस्ट लिया है ना, ठीक है, कितना टेन परसेंट, और यहाँ पर आपके पास रेट कितना है, वो सॉरी टाइम कितना है, थ्री ईयर्स है। तो इसको जो अमाउंट चाहिए वो कितना चाहिए, एट थाउजेंड इंटू, अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर Compound interest ले लेते हैं ना, simple interest तो आप आराम से सॉल्व कर ही लेंगे। अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ ये किस पर ले रहा है वो, अ, Compound interest पर, ठीक है, तो अगर टेन परसेंट का है तो into eleven upon ten into eleven upon ten into eleven upon ten, ठीक है, इतना उसको अमाउंट एंड में चाहिए, ठीक है। अब उसको आप ये अमाउंट किस तरीके से देंगे, फाइन, अगर आपको Installments निकालनी है, आपकी ईएमआई निकालनी है, तो वो आप कैसे फाइंड आउट करेंगे। देखिए ये जो आपके पास वैल्यू आती है, मतलब क्या, इसका जो टोटल एक अमाउंट बनता है वो बराबर किसके होगा, फर्स्ट ईयर आप क्या करेंगे, उसको इन, अ, एक कुछ Installment देंगे, मान लेते हैं एक्स रुपए की उसको आपने Installment दी। सेकेंड ईयर भी क्या करेंगे आप उसको एक्स अमाउंट देंगे, थर्ड ईयर भी क्या करेंगे आप उसको एक्स अमाउंट ही देंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप देखेंगे क्वेश्चंस में भी जो भी आपके पास यहाँ पर Installments होती है ना, उनको अगर आप ऐड करेंगे तो वो ऐड होके इससे कमी बनती है। अभी ऐसा होता क्यों है, देखिए आपने जब इसको एक्स अमाउंट दिया, पहली Installment दी, तो इसके पास ये जो एक्स है वो क्या करेगा, आगे के दो सालों का इंटरेस्ट और जनरेट करेगा। ठीक है, मतलब क्या, आपने एक्स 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 अमाउंट इसको दिया अलग अलग साल। जब आप पहला इसको एक्स अमाउंट देंगे तो इसके पास ये जो एक्स अमाउंट आ गया वो आगे के दो साल के लिए इसको इंटरेस्ट देगा। मतलब क्या, एक्स अमाउंट ये प्लस और इसको क्या मिलेगा यहाँ पर, ये एक्स का दो साल का इंटरेस्ट। मतलब क्या, दो साल का अगर मैं इंटरेस्ट निकालूंगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हाँ टेन परसेंट है ना, तो ट्वेंटी वन परसेंट। ठीक है, ये इसको मिलेगा। फिर सेकेंड ईयर जब आप इसको फिर से एक्स रुपये देंगे तो ये एक्स अमाउंट क्या करेगा, आगे के एक साल का इसको इंटरेस्ट देगा। मतलब कितना, एक्स का टेन परसेंट इसको और यहाँ पर मिलेगा। फिर थर्ड ईयर में आप इसको सिर्फ कितना देंगे, एक्स अमाउंट देंगे, बस आपके पास जो भी होगा टोटल अमाउंट ये मिलकर किसके बराबर होगा, इस अमाउंट के बराबर होगा। ठीक है, फिर से एक बार जान लीजिए मैंने यहाँ पर क्या बताया आपको। हम्म, जब आप पहली Installment देते हैं एक्स रुपए की, तो वो एक्स रुपए क्या करता है, आगे जितने भी बचे हुए साल हैं ना उसका इंटरेस्ट और जनरेट करता है। ठीक है, जब आप उसको दूसरा अमाउंट देते हैं, दूसरी ईएमआई Installment देते हैं, तो ये आपके पास और आगे का Installment जनरेट करता है, मतलब सॉरी इंटरेस्ट जनरेट करता है। फिर लास्ट में उसको आप उतना ही Installment देते हैं जितनी आपको देनी होती है। ये सब मिलाकर बराबर किसके होता है, जो आपके पास अमाउंट है। Simple interest, compound interest दोनों ही केसेस में आपके पास यही सेम कॉन्सेप्ट यूज होगा। कुछ भी अलग से कोई भी आपको फॉर्मूला याद करने की या करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अब इसको एक बार मैं एक एग्जाम्पल से बता देता हूँ तो थोड़ा सा शायद आपको क्लियर हो जाए। देखिए, मान लेते हैं आपको आ, आपकी Installment बनी है कितने की, दो सौ रुपये की Installment बनी है। ठीक है, आपकी Installment कितनी बनी है, Installment मान लेते हैं आपकी दो सौ रुपये की है। ठीक है, आपके पास जो इंटरेस्ट रेट वो लगा रहा है वो कितना लगा रहा है, टेन परसेंट लगा रहा है। फाइन, और आपका टाइम पीरियड कितना है, मान लेते हैं थ्री इयर्स का है, थ्री थ्री इयर्स का आपके पास टाइम पीरियड है। और यहाँ पर मान लेते हैं वो simple interest पर आपसे क्या ले रहा है, आपको उसने लोन दिया है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसको पैसे चुकाने। तो सबसे पहले अगर मैं चीज़ देखूँ, आप उसको टोटल अमाउंट कितना दे देंगे। ठीक है, सो देखिए, पहली आपने Installment दी दो सौ रुपये की, फाइन, दूसरी आपने Installment दी दो सौ रुपये की, तीसरी आपने Installment दी कितने की, दो सौ रुपये की। ठीक है, यहाँ पर जब आपने ये दो सौ रुपये दिए, उसको दे दिया आपने, है ना, अब ये दो सौ रुपये क्या करेंगे, उसके लिए इंटरेस्ट जनरेट करेंगे आगे के बचे हुए दो साल में। मतलब क्या, उसको कितना मिलेगा, उसको ये दो सौ रुपये तो मिले ही मिले, प्लस इन दो सौ रुपये में आगे के दो साल के लिए टेन परसेंट की रेट से इंटरेस्ट और जनरेट होगा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर अगर मैं बात करूँगा तो यहाँ पर जब आपने उसे दो सौ रुपये दिए तो ये दो सौ रुपये आगे के एक साल के लिए जो बचा हुआ साल है ना उसके लिए इंटरेस्ट और जनरेट करेंगे, मतलब कितना, टू हंड्रेड का एक साल के लिए टेन परसेंट। यहाँ पर बात करूँ आपसे, ये कितना हो गया आपके पास, फोर्टी रुपीज़ यहाँ पर इंटरेस्ट हुआ। यहाँ पर आपके पास कितना हुआ देखिए, ट्वेंटी रुपीज़ इंटरेस्ट हुआ, ठीक है। सो जो टोटल इसको अमाउंट मिला वो कितना मिला, ये सब मिलाकर कितना हुआ, सिक्स हंड्रेड रुपीज़, और ये मिलाकर कितना हुआ, सिक्सटी रुपीज़। तो उसको जो मिलेगा अमाउंट वो कितना मिलेगा, सिक्स सिक्सटी रुपीज़ मिलेगा, ठीक है। उसको कितना अमाउंट मिला, सिक्स सिक्सटी रुपीज़ मिला। जैसे कि ये क्वेश्चन है, उसने हमसे क्या बोला क्या कि what annual installment will discharge a debt of rupees one zero six zero. हम्म, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं। उसने क्या बोला कि कितनी एनुअल Installments, ठीक है, चाहिए इतने रुपए का डेट क्या करने के लिए, डिस्चार्ज करने के लिए फोर इयर्स के बाद चार परसेंट की रेट से। अब इस चीज़ को थोड़ा सा समझिएगा। उसने बात क्या करी यहाँ पर, डेट की। ये डेट जो होता है आपके पास, ये अमाउंट जो बाद में बनता है ना आपका, ठीक है, वो उसने टोटल यहाँ पर दे दिया है। मतलब क्या, आपको टोटल जो इसको पैसे देने हैं, जमा करने थे इन विद इंटरेस्ट, वो कितना है, one zero six zero rupees है। अब ये बराबर किसके होगा देखिए, पहले अगर मैं इसको एक्स के तौर पर बताता हूँ फिर बताऊंगा इसको हम जल्दी और किस तरीके से कर सकते हैं। सो सी, आपने पहली Installment दी एक्स रुपए की, ठीक है, दूसरी Installment दी आपने फिर से एक्स रुपए की, तीसरी Installment दी आपने एक्स रुपए की, चौथी भी Installment दी आपने, मान लेते हैं यहाँ पर एक्स रुपए की, ठीक है। अब देखिए इसको टोटल अमाउंट मिलेगा कितना। सबसे पहली चीज़, जब आपने उसको ये एक्स अमाउंट दिया, इन दैट केस इस एक्स अमाउंट पर आपके आगे के तीन साल का इंटरेस्ट इसको और मिलेगा, into three into four percent, ठीक है। अब जब आप उसको ये अमाउंट देंगे, एक्स अमाउंट Installment देंगे, इन दैट केस ये वाला एक्स आगे के दो साल के लिए इंटरेस्ट जनरेट करेगा, मतलब क्या, into two into four percent, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास जब आप उसे ये देंगे तो ये आपके पास एक्स आगे के बचे हुए एक साल के लिए इंटरेस्ट जनरेट करेगा। तो इसको जो टोटल अमाउंट मिलेगा वो ये मिलेगा, मतलब क्या, जब वो इतना अमाउंट देगा ये सब मिलाकर इसके बराबर होगा। उसने हमसे यहाँ पर वैल्यू किसकी पूछी है, इस एक्स की वैल्यू पूछी है, ठीक है। तो एक तो ये तरीका हो गया आपका क्या, एक्स मानकर, फाइन। लेकिन अगर मैं इसको जल्दी करना चाहता हूँ तो कैसे कर सकता हूँ, मान लेते हैं कि हमारी जो Installment है वो कितने की है, सौ रुपये की है, ठीक है, आपकी जो Installments है वो कितने की, सौ रुपये की है, मतलब कि सौ यहाँ, सौ यहाँ, सौ यहाँ और सौ यहाँ, चार है ना। ठीक है, पहला जो सौ है वो आपके आगे के तीन साल के लिए इंटरेस्ट जनरेट करेगा। ठीक है, अगर आगे के तीन साल के लिए इंटरेस्ट जनरेट करेगा फोर परसेंट की रेट से तो कितना जनरेट करेगा। अब ये चीज़ें आप थोड़ा सा माइंड में करिएगा अपनी। ठीक है, सौ रुपये है, ठीक है, आगे के चार कितने तीन साल के लिए चार परसेंट की रेट से इंटरेस्ट जनरेट करेगा। चार परसेंट को मैं फ्रैक्शन में क्या लिख सकता हूँ, वन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव लिख सकता हूँ ना, फोर टाइम्स कितना जनरेट करेगा, ट्वेल्व रुपीज़। ठीक है, जब आप उसको ये सौ रुपये देंगे तब ये सौ रुपये उसके आगे के लिए कितना इंटरेस्ट जनरेट करेगा, वो इंटरेस्ट बनेगा आठ रुपये। ठीक है, जब आप उसको ये सौ रुपये देंगे तब ये कितना इंटरेस्ट जनरेट करेगा, ये इंटरेस्ट जनरेट करेगा चार रुपये। तो अब इसके पास जो टोटल अमाउंट गया वो यही तो गया ना, और ये सब बराबर किसके होना चाहिए, इसके होना चाहिए। मतलब क्या, ये कितना हो गया आपके पास, फोर हंड्रेड प्लस ट्वेंटी फोर, मतलब फोर ट्वेंटी फोर। तो फोर ट्वेंटी फोर बराबर किसके होगा, वन जीरो सिक्स जीरो के। आपको निकालना क्या वैल्यू, आपको एनुअल Installment निकालनी है ना। एनुअल Installment हमने क्या मानी थी, हंड्रेड रुपीज़ मानी थी, इसलिए हंड्रेड बराबर किसके हो जाएगा, one zero six zero divided by four two four into hundred. इसको आप सॉल्व करेंगे, आपके पास वैल्यू कितनी आएगी, टू फिफ्टी आएगी। अब जैसे कि ये हमारे पास Compound interest वाला क्वेश्चन है, ठीक है, उसने क्या बोला है कि लीना ने एक लोन लिया कितने रुपए का, एट फोर डबल जीरो का। अब यहाँ पर जो डिफरेंस है ना वो क्या है, देखिए यहाँ पर उसने स्टार्टिंग में लोन कितना लिया है, एट फोर डबल जीरो का लिया है टेन परसेंट की रेट से। अब उसको जो पैसे वापस करने होंगे, जो उसका डेट बनेगा कितने साल के बाद, टू इयर्स के बाद, ठीक है, वो कितना बनेगा, eight four double zero into ten percent बढ़ाकर, मतलब क्या आप टेन परसेंट की रेट से उसको इंट्री क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे ना दो साल का, तो कितना इंटरेस्ट बन जाएगा, और ट्वेंटी वन, मतलब क्या इंटू इलेवन अपॉन टेन, अच्छा इसी से कर लीजिए नहीं तो आप कंफ्यूज ना हो जाए। तो टोटल आपके पास जो अमाउंट बनेगा, डेट बनेगा, वो ये बनेगा ना। अब इसको आपको वापस करना है, अब इसको आप वापस कैसे करेंगे, हमारे पास वही चीज़ दो Installments देनी है, मान लेते हैं वो दो Installment कितनी है, सौ रुपये की, सौ रुपये की, ठीक है। जब आप उसको ये Installment देंगे तो ये सौ रुपये आगे का एक साल के लिए इंटरेस्ट जनरेट करेगा, और आगे के एक साल के लिए वो कितना इंटरेस्ट जनरेट करेगा, टेन परसेंट की रेट से टेन ही तो जमा करेगा ना। तो यहाँ से अगर मैं देखूँ ये टोटल अमाउंट बराबर किसके होना चाहिए, इसके बराबर होना चाहिए ना। ये कितना हो गया टू हंड्रेड एंड टेन इक्वल किसके होगा, eight four double zero into eleven upon ten into eleven upon ten के। आपको वैल्यू फाइंड आउट किसकी करनी है, ईच Installments की ना, मतलब आपको हंड्रेड की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो हंड्रेड बराबर किसके होगा, eight four double zero upon two one zero into eleven upon ten into eleven upon ten into hundred. इसको सॉल्व कर लीजिए, आपके पास आंसर आ जाएगा। आपके पास सुरेश ने इतने रुपीस बोरो किए हैं ना, सिक्स थ्री सेवन फाइव, और चार परसेंट की रेट से, दो साल के बाद उसको वापस करना है, तो डेट इसका कितना बन जाएगा, six three seven five into four percent, four percent के रेट से इंक्रीज हो रहा है ना, फोर परसेंट मतलब वन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव, तो इंक्रीज हो रहा है इसलिए twenty six upon twenty five into twenty six upon twenty five. ये आपको क्या करना है, वापस करना है दो Installments में। तो मान लेते हैं इंस्टॉलमेंट सौ, सौ रुपये हैं, ठीक है। जब आप उसको ये सौ रुपये देंगे तब ये आपके पास सौ रुपया जो आपके सौ रुपये हैं वो आगे के एक साल के लिए इंटरेस्ट जनरेट करेगा। कितनी जनरेट करेगा, फोर, ठीक है। ये टोटल आपके पास कितना हो गया, ये टोटल आपके पास टू जीरो फोर हो गया। ये बराबर किसके होना चाहिए, इसके बराबर होना चाहिए, मतलब टू जीरो फोर इक्वल किसके, six three seven five into twenty six upon twenty five into twenty six upon twenty five के आपको हंड्रेड की वैल्यू निकालनी है। बस आप आराम से यहाँ से हंड्रेड की वैल्यू निकालेंगे तो आपके पास राइट आंसर कितने का, B one is the right answer. So इसको कैसे करना है इसको मैं समझाता हूँ आपको। देखिए उसने क्या बोला कि three equal installments fine each of rupees कितना two hundred were paid at the end of the years on a sum borrowed at twenty percent compound interest compounded annually, find the sum. अब देखिए इसने क्या करा, कुछ अमाउंट बोरो किया, फाइन, उसको ट्वेंटी परसेंट की रेट से कितने साल के बाद, तीन इंस्टॉलमेंट में हमें वापस करना था, ठीक है। अब मुझे एक बात बताइए, आपके पास इसको जो डेट देना होगा वो क्या बनेगा, ये जो आपके पास अमाउंट है, ठीक है, इसका इंटू कितना, ट्वेंटी वन, सॉरी, ये कितना है, वन बाय फाइव है ना, तो मतलब into six by five into six by five into six by five ये देना होगा ना इसको, ठीक है। अब अगर मैं बात करता हूँ आपके पास ये जो अमाउंट है ये टू हंड्रेड टू हंड्रेड ये कितना बनाएगा, देखिए पहला आप इसको दो सौ रुपये देंगे। अब यहाँ पर उसने इंस्टॉलमेंट की वैल्यू हमें एक्चुअली में दे दी है, ठीक है। पहला कितना दो सौ, दूसरा कितना दो सौ, तीसरा भी कितना दो सौ, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया, जब आप इसको ये दो सौ रुपये देंगे ना तो ये दो सौ रुपये आगे के दो साल के लिए इंटरेस्ट जनरेट करेगा, ठीक है। ये क्या करेगा, आगे के दो साल के लिए इंटरेस्ट जनरेट करेगा। तो कितनी जनरेट करेगा, ट्वेंटी परसेंट की रेट से अगर मैं देखूँ तो ये कितना जनरेट करेगा, देखिए आपके पास two hundred into six by five into six by five मैं ये लिख सकता हूँ ना, लेकिन मुझे क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट की बात करनी है। तो ये कितना हो जाएगा, into thirty six into twenty five, ठीक है। दोनों में डिफरेंस कितना, इलेवन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव बोल सकता हूँ ना। तो ये कितना हो गया आपके पास एट, कितना जनरेट कर रहा है, एटी एट जनरेट कर रहा है, ठीक है। इन केस अगर आपको दिक्कत हो रही है ये चीज़ करने में, तो यहाँ पर आप क्या करिए, जो हमने टेबल वाला मेथड करा था ना, वो सेम टेबल वाला मेथड ही यहाँ पर यूज़ होगा। कैसे, अच्छा पहले तो इसको नॉर्मली बताता हूँ। ये यहाँ पर कितना जनरेट हो रहा है, एट्टी एट जनरेट हो रहा है। फिर जब आप इसको इतने रुपए देंगे, इन दैट केस ये दो सौ रुपये आपके आगे के एक साल के लिए इंटरेस्ट जनरेट करेंगे बीस परसेंट की रेट से, तो वो कितना जनरेट करेंगे, two hundred into one by five, ठीक है, मतलब कितना, फोर्टी रुपीज़ जनरेट करेंगे। अब यहाँ पर आपके पास ये टोटल अमाउंट बराबर किसके होगा, इसके बराबर होगा ना। अब ये तो एक्चुअल वैल्यू है आपके पास, तो आप आराम से इसको कर सकते हैं, आपको बस इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है ना। अगर किसी को ये चीज़ करने में प्रॉब्लम है तो देखिए यहाँ पर हम अगर देखें तो वही चीज़ कर रहे हैं हम जो टेबल वाले में करते हैं, two hundred rupees, two hundred rupees, two hundred rupees, इसका बीस परसेंट कितना हो गया, फोर्टी हो गया। इन दोनों को ऐड करा कितना बना, फोर हंड्रेड, इसका बीस परसेंट कितना हो गया, एट्टी हो गया, इसका बीस परसेंट कितना हो गया, फोर हो गया, ये देख लिए, सॉरी एट हो गया, ये देख लिए कितना बना, एट्टी एटी तो बनाया ना, ये कितना बनाया, फोर्टी बनाया, वही चीज़ आई आपके पास। अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आई है तो ऐसे कर लीजिएगा तब भी चलेगा, लेकिन किस केस में, ये सिर्फ compound interest वाले केस में करिएगा, simple interest वाले केस में मत करिएगा इसको, है ना, ठीक है। तो ये सब आपका मिलकर कितना बनाएगा, अब ये हो गया आपके पास सिक्स हंड्रेड प्लस कितना एट वन टू, मतलब क्या हो गया सेवन टू एट, तो सेवन टू एट आपके पास ये वैल्यू आ गई। आपको इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है ना, तो into five by six into five by six into five by six, इसको सॉल्व कर लीजिएगा, आपके पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी सेकंड वाली।